हाय गाइस, आज मैं आपको बताऊं कि Next JS का स्टैटिक प्रोजेक्ट कैसे आप VPS में होस्ट कर सकते हैं लाइव। तो ये मेरा एक Next JS का प्रोजेक्ट, मैं इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। ये मेरा ही पोर्टफोलियो है। तो NPM run dev किया और ये रन हो जाएगा हमारा। देखिए सक्सेसफुली कंपाइल हो गया। और ये रन कहाँ पर हुआ भाई, देखिए यहाँ पर हमें URL दिखाई दे रहा है और ये मेरा वेब पेज यहाँ पर ये हमारा रन हो गया। तो वैसे इस तरीके से ये मेरा अपना खुद का पोर्टफोलियो है जो मैंने यहाँ पर रखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। इस, इस वेबसाइट को मुझे लाइव सर्वर होस्ट करना, लाइव सर्वर पे होस्ट करना जहाँ हमारा Hosting है VPS Hosting. तो हमें एक Domain चाहिए होगा, तो हम लोग Domain यूज़ करेंगे बिग रॉक का सोनम कुमारी डॉट कॉम ये वाला, जिसमें हम लोग आएंगे अभी थोड़ी देर में। लेकिन उससे पहले इसका बिल्ड प्रोडक्शन हमें क्रिएट करना पड़ेगा। एक बात और मैं बताना चाहूँगी कि आप मेरे इस प्लेलिस्ट को ज़रूर से फॉलो कीजिए। अगर आप मेरे प्लेलिस्ट में जाएंगे यहाँ से आपको मिलेगा Domain and VPS Hosting, इसको आप ज़रूर से फॉलो कीजिए because इसी में मैं इसको रखने वाला हूँ। इस वीडियो को यहीं कहीं आपको मिल जाएगा। लेकिन इसको अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको पता चलेगा VPS Hosting क्या होता है, VPS Hosting में क्या क्या आप कर सकते हैं, कैसे इसको सेटअप किया जाता है, कैसे इसको सिक्योर किया जाता है। और यहाँ पर मैंने बताया हुआ है पहले ही कि कैसे आप कोई Domain पॉइंट कर सकते हैं और HTML की वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। बिल्कुल यही काम हम लोग करने वाले हैं यहाँ पर, लेकिन अपना Production Build बनाकर, because Production Build जब आप बनाएंगे तो वह भी एक तरीके का static HTML CSS JavaScript का वेबसाइट ही बन जाता है। तो सेम यही प्रोसेस हम लोग करने वाले हैं, मगर फिर भी जानकारी के लिए आपको पता होना चाहिए कि कैसे चीज़ें होती हैं। तो इसको क्लोज़ करते हैं। स्टेप मैंने यहाँ पर लिख दिया हुआ है, point domain host HTML website. इसको ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर स्टेप मिल जाएगा। इसमें आएंगे थोड़ी देर में, लेकिन पहले अपना Production Build हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ से इसको करना है स्टॉप, इसको स्टॉप कीजिए कंट्रोल सी प्रेस करके। और इसमें आगे बढ़े आप, अगर आपने इमेजेस यूज़ किया होगा Next JS में तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप नेक्स्ट कॉन्फिग में जाकर एक्सपेरिमेंटल इमेज अनऑप्टिमाइज ट्रू ये वाला कर ले और ट्रेलिंग स्लैश ट्रू अगर नहीं है तो इसको लिख लीजिए, वरना आपका इमेजेस काम नहीं करेगा। NPM run export करते हैं, फिर ये बिल्ड करेगा और नेक्स्ट एक्सपोर्ट से हमें एक आउट फोल्डर मैं समझता हूँ कि यहाँ पर हमें क्रिएट करके मिलना चाहिए, जिसमें हमारा एक्चुअल फाइल रहेगा जो हम लोग होस्ट करेंगे अपने Remote Server पे। देखते हैं कि वह जनरेट हो रहा है या नहीं हो रहा। देखिए अब की बार हमें यहाँ पर एक आउट नाम का फोल्डर मिल जाता है और यही वाला हमारा स्टैटिक सारा कुछ है और ये हमें अपने प्रोडक्शन में यानी कि अपने सर्वर पे लेके जाना है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि सारी चीज़ें कैसे करते हैं। मैं इसको करता हूँ क्लोज़, इसको भी क्लोज़ करते हैं और ये जहाँ पर है वहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ। तो ये जो हमारा प्रोजेक्ट है वह है हमारा यहाँ पर, देखिए ये वाला हमारा आउट, यही हमें लेके जाना है। तो इसको करेंगे राइट क्लिक और इसका एक जिप बना लेंगे। ये मैंने बना लिया ऐड टू जिप से जिप, और ये हमारा एक दो एम बी का लगभग बना हुआ है। तो जिप बना के अभी छोड़ते हैं, हम लोग आते हैं यहाँ पर अपने इस इंस्ट्रक्शन वाले पेज में। यहाँ पर कहता है कि आपको पहले अपना Domain पॉइंट करवाना पड़ेगा, तो आप अपने जहाँ भी आपने परचेज़ किया Domain वहाँ चाहिए। तो मैंने यहाँ से परचेज़ किया बिग रॉक से, तो मैं यहाँ पर आता हूँ। उसके बाद आपको डीएनएस मैनेजमेंट पे जाना है, यहाँ लिखा है मैनेज डीएनएस पे, इस पर क्लिक करते हैं और आपको सबसे नीचे चले आना है, यानी कि सबसे नीचे यहाँ पर देखिए मैनेज डीएनएस का ऑप्शन है, बिग रॉक में आपको नीचे मिलता है। और अगर आपने किसी और कंपनी से परचेज़ किया होगा तो आपको कहीं ना कहीं डीएनएस मैनेज करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आप उसको फाइंड कर लीजिएगा, बिकॉज आपको ए रिकॉर्ड ऐड करने हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा कि नेम सर्वर इसका डिफॉल्ट रहना चाहिए, आप नेम सर्वर जरूर चेक कर लीजिएगा। जिस भी कंपनी से आपने परचेज़ किया है उस कंपनी का नेम सर्वर यहाँ पर रहना चाहिए, तभी आपका ए रिकॉर्ड जल्दी और सही सही प्रोपेगेट होगा, वरना आपको प्रॉब्लम कर सकता है या फिर डिले हो सकता है प्रोपागेशन। तो ये नेम सर्वर ये डिफ़ॉल्ट रहेगा, हम लोग ए रिकॉर्ड ऐड करेंगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना। यहाँ पर अगर आप इंस्ट्रक्शन देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपको फॉलोइंग रिकॉर्ड्स ऐड करने, दो ए रिकॉर्ड ऐड करने हैं और दो हमें four times A record add करने हैं। तो उसके लिए हम लोग यहाँ आएंगे, मैनेज डीएनएस में क्लिक करेंगे और ये लॉगिन करेगा। यहाँ पर लॉगिन होने के बाद यहाँ पर देखिए हमें ये मैंने पहले से ऐड करके रखा हुआ है ताकि हमारा समय बच जाए प्रोपागेशन का। लेकिन आपको ऐड कैसे करना है, आपको ए रिकॉर्ड में यहाँ पर ऐड ए रिकॉर्ड यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको दो रिकॉर्ड ऐड करने हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया एक में आप होस्ट नेम में लिखेंगे ऐड सिंबल, दूसरे वाले में लिखेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू, ये ए रिकॉर्ड दो ऐड हो जाएगा आपका। और Remote Server की बात करूँ तो Remote Server आईपी आपको मिल जाएगा जहाँ भी आपका VPS परचेज किया होगा आपने, जैसे कि मैंने hostinger से VPS परचेज किया हुआ है। तो अगर आप VPS में जाएंगे, मैनेज में क्लिक किया और यहाँ VPS एक्सेस, तो देखिए ये वाला जो हमारा है ये है हमारा सर्वर आईपी। इसको कॉपी करना है और यहाँ पर आना है, यहाँ पर ऐड सिंबल लिखिए और यहाँ पर आप आईपी पेस्ट कर दीजिए और ऐड कर लीजिए। फिर दोबारा से इसको ओपन करना है और डब्ल्यू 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 के साथ ऐड रिकॉर्ड, यानी कि दो रिकॉर्ड आपके ऐड हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा दोनों ही रिकॉर्ड ऐड होकर। सेम इसी तरीके से फोर टाइम्स ए रिकॉर्ड आपको ऐड करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर ऐड सिंबल लिखेंगे और यहाँ पर आईपी आपको आई पी वी सिक्स लिखना, I P V six I P आपको यहीं पर मिल जाएगा। देखिए आई पी वी सिक्स इस वाले को कॉपी कीजिएगा और यहाँ पर आके पेस्ट करना है और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। बस इस तरीके से एक बार और डब्ल्यू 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 के साथ ऐड करना। तो इस तरीके से आपको दो रिकॉर्ड ऐड करना है जो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। कभी कभी क्या होता है कि इसको वो आप नहीं ऐड कर पाएंगे four times A record, because आपका जो Hosting प्रोवाइडर होगा वो आपको आई पी वी सिक्स प्रोवाइड नहीं करेगा। तो उस केस में आप नहीं कीजिएगा, सिर्फ ए रिकॉर्ड ऐड करने पर ही आपका काम हो जाएगा। मतलब मिला ही नहीं है आई पी वी सिक्स तो कहाँ से करेंगे आप। बस ये ऐड करना है और इसको क्लोज़ कर दीजिए, इसका कोई काम नहीं है। आप चाहें तो इसको भी क्लोज़ कर सकते हैं, इसका भी कोई काम नहीं है बिग रॉक का। अब नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन ये कहता है कि आपने Local Machine में जाइए और जिप बनाइए। जिप हम लोग बना चुके हैं। अब आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना है, फिर आपको कॉपी करना है अपने जिप को, प्रोजेक्ट जिप को अपने विंडोज़ मशीन से यानी कि Local Machine से Remote Server पे। उसके लिए आपको ये यूज़ करना है, तो इसको यूज़ करते हैं। कॉपी किया और सी एम डी मेरा ओपन है, यहाँ पर पेस्ट करेंगे और यहाँ से हमें चीज़ चेंज करनी पड़ेगी। जैसे कि हमारा जो पोर्ट है, सर्वर की पोर्ट, वह है दस चौंतीस। ये मैंने चेंज किया है अपना, आपका अपना पोर्ट होगा वो आप चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर हमारा जो प्रोजेक्ट फोल्डर है, एक्चुअली मैं क्या करता हूँ, पहले हम लोग प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के पास चलते हैं, तो वह डी में है।
C D four V P S इसके अंदर में और सी डी दी इसके अंदर में होगा, डी आई आर करते हैं। देखिए यहाँ पर आउट डॉट जिप ये वाला हमें लेकर जाना है और कुछ भी नहीं। तो अब हम लोग उसमें कॉपी करते हैं, तो यहाँ से आना है और यहाँ से पोर्ट चेंज कर देते हैं, दस चौंतीस हो जाएगा। और हमारे प्रोजेक्ट का नाम है आउट डॉट जिप, तो यहाँ पर आउट डॉट जिप लिखिए। और हमारा जो सर्वर का जो यूज़र नेम है वो रूट नहीं है, रूट के बजाय राज मैंने क्रिएट किया हुआ तो वह लिखा मैंने। आप अपनी मर्जी से जो भी आपका होगा वह लिखिएगा, मेरा देख के डिट्टो कॉपी पेस्ट नहीं करना। उसके बाद यहाँ पर मेरे सर्वर की आईपी जो भी है वह वह मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और चूँकि हम लोग राज यूज़र हैं तो हम लोग यहाँ पर इसको पेस्ट नहीं कर सकते इस लोकेशन पे। हम लोग राज के होम डायरेक्टरी पे इसको पेस्ट करेंगे, फिर वहाँ से मूव कर लेंगे वार डब्ल्यू डब्ल्यू पे, because वार डब्ल्यू डब्ल्यू पे लेकर ही हमें जाना पड़ेगा। वहीं से पब्लिक डायरेक्टरी होता है वेब सर्वर का, वहीं से वर्ल्ड वाइड वो दिखेगा। सो हमने ये लिखा, मतलब और भी तरीके होते हैं, आप वहाँ पर ना ले जाकर होम से ही सर्व कर सकते हैं, बट और भी तरीके हैं, बट अभी के लिए हम लोग वहीं पर लेकर जाएंगे। तो इंटर की प्रेस करते हैं, अगर सब कुछ ठीक रहा तो ये हमारा कॉपी हो जाएगा। देखिए कॉपी हो रहा है और थोड़ा समय लेगा और ये कॉपी हो जाएगा। ये समझ लीजिए कि कॉपी हो चुका है, हमारे Remote Server में ये जा चुका है, लेकिन हम लोग जाकर देखेंगे तभी हमें पता चलेगा। यहाँ इसने मुझसे कोई भी पासवर्ड नहीं मांगा क्योंकि मैंने एस एस एच की सेटअप किया हुआ है इस यूज़र यूज़र के लिए, इसी वजह से आपका हो सकता है कि पासवर्ड मांगे यहाँ पर, अगर आपने सेटअप नहीं किया हुआ उस केस में। तो ये हमारा हो गया। अब आप Remote Server पे एक्सेस लीजिए और वहाँ पर मूव करना पड़ेगा इस पाथ पे हमें अपने प्रोजेक्ट को। तो हम लोग चलते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर आने के बाद हम लोग अपने Remote Server पे चलते हैं। ये मैं Remote Server पर गया, मैं इसको क्लियर करता हूँ। देखिए हम लोग अब यूबुंटू 22.04 इसके अंदर में है, ना कि अपने विंडोज़ मशीन पे। तो क्लियर करते हैं, ये क्लियर हो जाएगा। एल एस करेंगे तो देखिए जो हमने कॉपी किया था वह हमें यहाँ पर दिखाई देता है। आप इसको अनजिप कर सकते हैं। अनजिप करने के लिए आपको अनजिप लिखना है, फिर आउट डॉट जिप, और ये हमारा अनजिप हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर अगर मैं एल एस करूँ तो आपको यहाँ पर एक आउट नाम का फोल्डर दिख जाएगा, जिसके अंदर हमारा सारा स्टैटिक फोल्डर, मतलब स्टैटिक फोल्डर फाइल है, सब कुछ है Next JS का। अब इस फोल्डर को हमें मूव करके ले जाना है वार डब्ल्यू डब्ल्यू पे। तो उसको अभी हम लोग जाके देखें वार डब्ल्यू डब्ल्यू पे, तो आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक एच टी एम एल का फोल्डर दिखेगा। इस एच टी एम एल फोल्डर के अंदर में कुछ अपना प्रोजेक्ट किसी ने बाय डिफॉल्ट रखा हुआ है अपाचे वालों ने, तो उसको हमें, हमें कुछ नहीं करना। हम लोग सिंपली वापस से आते हैं अपने होम पे और इसको मूव कर देते हैं। तो सूडो लिखना है एम बी, और किसको मूव करना है, आउट को। कहाँ मूव करना है, वार डब्ल्यू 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 पे। तो इंटर की प्रेस कीजिए, ये पूछेगा पासवर्ड, पासवर्ड दे देना है और ये मूव हो जाएगा। अभी आप एल एस करेंगे तो आपको सिर्फ जिप जिप दिखाई देगा, आपका फोल्डर मूव हो जाएगा। आप सी डी वार डब्ल्यू डब्ल्यू इसके अंदर जाइए, यहाँ पर एल एस करेंगे, पहले ये एच टी एम एल था, अब यहाँ पर आउट भी है, यानी कि प्रोजेक्ट हमारा यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ तक का काम हमने कर लिया। हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। एल एस करके हमने देख लिया, देख भी लिया, हमने अनजिप पहले ही कर लिया था। अब आपको चेक करना है कि अपाचे वेब सर्वर आपका है या नहीं है। तो यहाँ आया मैं और मैं इसको मैं इसको देखूँ तो देखिए हमारा हमारे पास अपाचे वेब सर्वर इंस्टॉल है, तो हमें इंस्टॉल करने की आवश्यकता नहीं है, मोस्टली ये इंस्टॉल ही रहता है इस पर। उसके बाद आप चेक कर सकते हैं कि आपका सर्वर रनिंग स्टेट में है या नहीं। इसके लिए आप इसको कॉपी कीजिए, फिर से एक बार कॉपी करते हैं, यहाँ से कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कीजिए। देखेंगे आप कि ये आपका रनिंग स्टेट में है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। उसके बाद आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपका फायरवॉल एक्टिव है या नहीं और सभी पोर्ट्स, ज़रूरी पोर्ट अलाउड है या नहीं। उसके लिए आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। ओके, इसे हमें सूडो के साथ पेस्ट करना है और देखना है। देखिए इसमें आपको देखना है क्या 80 और 443 ये दो पोर्ट अलाउड है या नहीं। तो ये दोनों ही अलाउ है, ये वेब सर्वर के लिए है, अपाचे फुल के लिए, तो ये हमने कर दिया हुआ है अलाउ पहले से ही। अगर नहीं अलाउ होगा तो आपको अलाउ करना पड़ेगा यू एफ डब्ल्यू अलाउ और जो पोर्ट नंबर है 80 तो 80 लिख के मैंने बताया हुआ ऑलरेडी इसको फायरवॉल फायरवॉल वाले वीडियो में उसको देख सकते हैं। उसके बाद हमें इस पाथ पे जाना और एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल क्रिएट करना है। तो मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद इसको पहले क्लियर करते हैं। सी डी इस लोकेशन पे जाना है तो मैं आ गया। एल एस करेंगे तो यहाँ पर आपको डिफ़ॉल्ट का कॉन्फ़िग दिखेगा, बट हमारी अपनी वेबसाइट का कोई भी कॉन्फ़िगरेशन फाइल नहीं है जिसे हमें जनरेट करना। जनरेट करने के लिए सूडो नैनो और जो Domain है वह लिखेंगे, जैसे सोनम कुमारी डॉट कॉम है तो डॉट कॉम लिखा, डॉट इन है तो डॉट इन लिखता, और यहाँ पर डॉट कॉन्फ लिखना है, ये इस फाइल का एक्सटेंशन है। उसके बाद आपको इंटर प्रेस करना है और ये आपका नैनो एडिटर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखना क्या है, यहाँ पर आपको ये पूरा कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। सिंपली राइट क्लिक करेंगे पेस्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको लिखना है सर्वर नेम में आपका जो Domain नेम है वह लिखना है, जैसे सोनम कुमारी डॉट कॉम, तो ये हमें लिख देना है। और यहाँ पर कोई भी एक पब्लिक ईमेल जो सभी को दिखा सकें आप वह लिखिए, तो मैं सोनम कुमारी डॉट कॉम लिख देता हूँ। और यहाँ पर आप अपने प्रोजेक्ट फोल्डर का नाम लिखेंगे जो आपको सर्व करना है। तो मेरा फोल्डर का क्या नाम था, आउट, तो मैंने यहाँ पर आउट लिख दिया। बस इतना लिखना है और आपको सेव करना है। कंट्रोल एक्स प्रेस कीजिए, फिर वाई प्रेस कीजिए, इंटर की प्रेस कीजिए और ये हमारा सेव हो जाएगा। अभी इसको आपको Enable करना पड़ेगा। Enable करने के लिए देखिए यहाँ पर दिया गया है ए टू इन साइट और जब आपका फाइल नेम है वह लिखना पड़ेगा। तो यहाँ आइए और लिखिए सूडो ये और ये फाइल नेम जो भी था वह इंटर की प्रेस कीजिए, ये आपका Enable हो जाएगा। आप चाहें तो डिफ़ॉल्ट वाले को डिसेबल कर सकते हैं, बट मैं नहीं कर रहा हूँ। आपको सिंपली अपने सर्वर को रीस्टार्ट करना है। सर्वर रीस्टार्ट करने से पहले आप Domain में जाके देख सकते हैं। आपको अभी ये डिफ़ॉल्ट पेज दिख रहा होगा, अपाचे टू डिफ़ॉल्ट पेज। जब भी कोई Domain इस इस आईपी को पॉइंट करता है तो ये डिफ़ॉल्ट पेज उसको दिखता है, ये डिफ़ॉल्ट सेट है। लेकिन अब हम लोग जैसे सर्वर को रीस्टार्ट करेंगे और हमने सारा कॉन्फ़िगरेशन कर दिया हुआ, तो ये Domain हमारे प्रोजेक्ट आउट फोल्डर के अंदर जो है उसको सर्व करना शुरू कर देगा। हमारा प्रोजेक्ट यहाँ पर हमें दिखाई देने लगेगा। तो हम लोग आते हैं अपने इस जगह पर और यहाँ लिखना है सूडो और service Apache two restart, enter key press करते हैं और ये हमारा रीस्टार्ट हो गया। अभी हम लोग इसको रिफ्रेश करेंगे तो अब देखेंगे कि आपका जो भी आउट के अंदर जो हमारा जो हमारा प्रोजेक्ट था वह प्रोजेक्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है होस्ट होकर। बहुत ही ईजी सा काम था। तो ये Next JS का प्रोजेक्ट है जो हमने यहाँ पर होस्ट किया हुआ। इसमें डार्क वगैरह भी सब मैंने लगा के रखा हुआ है। ये मेरा अपना पोर्टफोलियो की वेबसाइट है। अगर आप इसको देखना चाहें लाइव तो ये सोनम कुमारी डॉट कॉम पर अभी के लिए, बट ये हट जाएगा यहाँ से, आपको ये मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगा जो दी राजेश कुमार डॉट कॉम, यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा, जो कि ज़्यादा बेहतर यहाँ से दिखता है। तो थोड़ा सा मैंने इसको बेहतर बनाया हुआ है वहाँ के लिए। ओके, सो बस यही है और इसमें कुछ खास है नहीं। बाकी आपको अगर SSL सर्टिफिकेट इसमें इंस्टॉल करना हो तो उसके लिए आप देखिएगा ये S S L cert Apache two और इसका इंस्ट्रक्शन आप फॉलो कीजिएगा तो आप SSL सर्टिफिकेट यानी कि एच टी पी एस भी उसमें लगा पाएंगे। अभी उसमें एच टी पी एस नहीं है। या फिर इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे भी कैसे आप किसी भी Domain में SSL सर्टिफिकेट इंस्टॉल कर सकते हैं लाइफ टाइम फ्री। आप उसको देख लीजिएगा, आप उसमें SSL लगा पाएंगे यानी कि H T P S enable कर पाएंगे। तो बस इतना ही है Next JS को होस्ट करने का तरीका। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।